नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके YouTube Channel Finyoedge पे। tata power के share में अभी क्या करना चाहिए? कुछ ही दिनों के अंदर इस स्टॉक में एक जबरदस्त तेजी बना, share का प्राइस बहुत कम था, share अभी साढ़े तीन सौ के ऊपर पहुंच गया है। tata power के share में अगर देखेंगे तो बहुत जबरदस्त बोल सकते हैं कि इन्वेस्टर्स की ओर से डिमांड क्रेज देखने को मिला है। पावर सेक्टर्स में अभी तेजी बन रहा है, जहां पे टैरिफ का प्लान या फिर टैरिफ बढ़ गया है। उसके बाद देखेंगे तो रिलायंस पावर, tata power, ये सब कंपनी के share में एक जबरदस्त तेजी हम लोग को देखने को मिला है। tata power को लेकर एक बहुत सारे अपडेट्स है दोस्तों, हम लोग कोशिश करेंगे इस वीडियो के माध्यम से वो आपके साथ share किया जाए। वीडियो पे पूरा बने रहिए, कृपया स्किप मत कीजिए। अगर आपने अभी तक हमारे YouTube Channel Finyoedge को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लीजिए share मार्केट से जुड़े कंटेंट पाने के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं स्टॉक की बात। है दोस्तों, एक दिन में tata power के share में 0.4% का रिटर्न दिया है, एक हफ्ते के अंदर 6.2% का रिटर्न देखने को मिल रहा है और वही एक महीने के अंदर 7.5% के आसपास इसने रिटर्न दिया है। share tata power का अभी भी स्ट्रॉन्ग परफॉर्मर बताया जा रहा है, देख सकते हैं यहाँ पे गेटिंग एक्सपेंसिव है। ड्यूरेबिलिटी 70 है इसका out of 100, valuation 46.7 out of 100, momentum 62.50 out of 100। Share में थोड़ा समझते हैं हम लोग यहाँ पे क्या हुआ है। दोस्तों एक महीने का डिटेल्स देख सकते हैं आप यहाँ पे, जहाँ पे 361.35 इसका, माफ कीजिए, 361.85 इसका हाई प्राइस था, हाई प्राइस दिया और लो प्राइस दिया है 312.70 पैसे का। वही एक हफ्ते का जो इसका हाई प्राइस है वही इसका हाई प्राइस है 361.85 पैसे का और लो प्राइस 336.15 पैसे का। share में अभी जबरदस्त तेजी बन रहा है और हो सकता है कि share यहाँ से भी तेजी बनाए। मार्केट कैप की बात करते हैं, मार्केट कैपिटलाइजेशन देख सकते हैं जो कि है one lakh fourteen thousand six hundred thirty two point eight crore का। प्राइस टू बुक रेशियो जो है वो है 3.4, जो इस इंडस्ट्री में देखेंगे तो थोड़ा ज्यादा है। अभी कंपनी का फंडामेंटली बहुत ही स्ट्रॉन्ग कंपनी है। टेक्निकली बात करते हैं इस कंपनी के share को लेकर, जहां पे टेक्निकली जो share एक बुलिश लेवल पे चल रहा है। आरएसआई इंडिकेटर कह रहा है कि ये जो share है ओवरबॉट लेवल पे है। मैकडी इंडिकेटर कह रहे हैं कि जो share है एक न्यूट्रल लेवल पे फिलहाल अभी चल रहा है। दोस्तों यहाँ पे थोड़ा देखते हैं बीएसई और एनएसई मिला के एक दिन का जो एवरेज देखने को मिल रहा है वो है 36.7 मिलियन का। डिलीवरी परसेंटेज 34.1% का है और डिलीवरी वॉल्यूम 12.5 मिलियन का है। एक हफ्ते का बीएसई एनएसई मिला के एवरेज देखने को मिल रहा है 26.2 मिलियन का, डिलीवरी परसेंटेज 29.5% का, डिलीवरी वॉल्यूम 7.7 मिलियन का है। एक महीने का बीएसई एनएसई मिला के एवरेज देखने को मिल रहा है 21.8 मिलियन का, डिलीवरी परसेंटेज 30.9% का है, डिलीवरी वॉल्यूम 6.7 मिलियन का है। तो कंपनी के share में, tata power के share में आप देख सकते हैं जहाँ पे डिलीवरी परसेंटेज बढ़ता हुआ देखने को मिल रहा है और दोस्तों डिलीवरी वॉल्यूम भी यहाँ पे बढ़ता हुआ देखने को मिल रहा है। बहुत ही जबरदस्त इन्वेस्टर्स की ओर से इस स्टॉक को लेकर डिमांड है, क्रेज है। प्रमोटर्स के पास fifty forty six point eighty six percent का स्टेक है, एफआईएस के पास 10% का स्टेक है, म्यूचुअल फंड के पास 3.97% का स्टेक है, अदर इंस्टीट्यूशन के पास 12.04% का स्टेक और पब्लिक के पास 27.14% का स्टेक है। दोस्तों यहाँ पे बात करते हैं थोड़ा डिटेल में tata power के share में क्या हुआ है। tata power में दोस्तों यहाँ पे देखते हैं तो जहाँ पे tata power का जो share है इसमें एक तेजी बना, क्योंकि यहाँ पे एक बहुत बड़ा अपडेट आया है जहाँ पे tata power ने जो है गुजरात में एक एग्रीमेंट साइन किया है, जहाँ पे देख सकते हैं कि tata power के share में उसके बाद तेजी बना, जहाँ पे गुजरात में जो है रिन्यूएबल एनर्जी प्रोजेक्ट्स में एक एग्रीमेंट साइन किया है। तो अभी यहाँ पे थोड़ा डिटेल में समझते हैं हम लोग tata power के share के क्या चल रहा है। तो आप देख सकते हैं कि tata power के share में जो तेजी बना, तो tata power का share जो है इसका सब्सिडरी जो है Tata power renewable energy signed an agreement, जो कि यहाँ पे बताया जा रहा है गुजरात गवर्नमेंट के साथ है, to develop 10,000 megawatt of renewable energy power project. तो गुजरात में tata power को एक प्रोजेक्ट मिला है जहाँ पे एग्रीमेंट भी इन लोगों ने साइन किया है। tata power का जो सब्सिडरी कंपनी है tata power renewable energy, उसके ओर से जो है एग्रीमेंट हुआ है गुजरात के, गुजरात में, जहाँ पे ये लोग 10,000 megawatt renewable energy power projects में काम करने वाले हैं। अभी यहाँ पे देख सकते हैं कि ये जो साइनिंग सेरेमनी है ये हुआ है, मतलब देखने को मिल रहा है जहाँ पे विवरण गुजरात में हुआ है। Event earlier today in the presence of key representative from both government of Gujarat and TPREL, Tata Power said in exchanging filing, exchange filing. तो जहाँ पे बोल सकते हैं कि मतलब ये जो अपडेट है जनवरी 11 को हुआ है, जहाँ पे गुजरात गवर्नमेंट और tata power renewable energy के जो प्रतिनिधि हैं उन लोग के बीच में, प्रतिनिधि के बीच में जो ये एग्रीमेंट साइन हुआ है 11 जनवरी को एक दिन पहले, जहां पे इस स्टॉक में उसके बाद तेजी बनता हुआ देखने को मिल रहा है। tata power का आप देख सकते हैं जहां पे ये कंपनी का जो है 10,000 megawatt renewable energy power project जो है कंप्राइजिंग जहां पे solar, wind, hybrid, RTCP and firm and dispatchable renewable energy covering an extensive 50,000 acres, जहां पे इस कंपनी का देख सकते हैं एक लैंड लेके जो है ये फिलहाल अभी ये काम करने वाला है tata power. tata power को दोस्तों ऐसे बहुत सारे कॉन्ट्रैक्ट्स या प्रोजेक्ट्स फिलहाल मिल रहा है। ये कोलैबोरेशन का देख सकते हैं जहां पे will support achieving the ambitious goal of generating 50% of power from renewable sources by 2030। Tata power ये जो 10,000 रिन्यूएबल एनर्जी प्रोजेक्ट के ऊपर काम कर रहा है, इसके चलते आप देख सकते हैं जहां पे ये 2030 तक 50% रिन्यूएबल जो इसका बोल सकते हैं कि जो आ, मतलब 50% जो ये रिन्यूएबल एनर्जी जो है जनरेट करना शुरू कर देगा। जहां पे ये प्रोजेक्ट है total investment potential of rupees 70,000 crore, potentially generating employment for over 3,000 people, the company said. तो ये लगभग 70,000 करोड़ का जो है इन्वेस्टमेंट है, तो इससे tata power के कंपनी को बहुत ही जबरदस्त फायदा हो सकता है। एनालिस्ट जो है share मार्केट के, उनके ओर से आप देख सकते हैं क्या कहा जा रहा है, जहां पे एनालिस्ट जो ये है एंटिक ब्रोकिंग जो है एंटिक ब्रोकिंग जो एक बाई रेटिंग दिया है यहाँ पे tata power के share में एक बाई रेटिंग दिया है, जहाँ पे share का प्राइस मतलब जो है जैसे पहले बोल सकते कि था फोर्टी फोर हंड्रेड ट्वेंटी टू का एक टारगेट प्राइस दिया था, वो बढ़ा के अभी फोर हंड्रेड फिफ्टी का कर दिया है। लगभग share में जो है ट्वेंटी नाइन परसेंट का एक अप बोल सकते कि share में जो है ट्वेंटी नाइन परसेंट का ज़्यादा टारगेट प्राइस जो है इन लोगों ने दिया है। tata power का अभी ये एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है दोस्तों, जिसके चलते अगर देखेंगे जो इन्वेस्टर्स है उनको भी आगे चल के फायदा हो सकता है। Tata power houses 4.3 gigawatt of operational solar, wind and hybrid asset. Company का प्लान्स जो है यह है कि 10 गीगावाट जो है बिफोर फाइनेंशियल 2027 में ये लोग ऐड करेगा। This will entail a capex of rupees sixty thousand crore. Note, अभी यहाँ पे 14 गीगावाट जो है can contribute rupees eight thousand four hundred crore in EBITDA। तो यहाँ पे जो कंपनी का टेन थाउजेंड, माफ कीजिए, टेन गीगावाट है उसमें देखेंगे तो फिलहाल बोल सकते हैं कि 14 गीगावाट जो है कंपनी का जो ये प्रोजेक्ट है उसके चलते 8400 करोड़ जो इसके EBITDA में ऐड होगा। तो इसके चलते आप समझ सकते हैं कि कंपनी का जो फंडामेंटल, फंडामेंटली जो है tata power और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बन जाएगा, क्योंकि एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है। तो दोस्तों यहाँ पे फिलहाल tata power के share में अगर कोई अभी भी खरीदारी करता है तो यहाँ से भी तेजी बन सकता है, एक छोटा मोटा टारगेट प्राइस रख के चल सकता है। और दोस्तों हमें लगता है कि share में जैसे कि अभी बहुत ज़्यादा खरीदारी हुआ है, tata power के share में बहुत ज़्यादा खरीदारी हुआ, हुआ है, तो हमें लगता है कि थोड़ा सा वो यहाँ पे रुकना चाहिए। share में जैसे ही गिरावट बने तभी खरीदेंगे तो वहाँ से एक अच्छा खासा रिटर्न शायद से देखने को मिल सकता है। और दोस्तों कोई अगर tata power का share होल्ड करता है, अगर आपके पास है tata power का share, तो आपने देखा है कि बहुत ज़बरदस्त डिविडेंड देता है tata power और के share में डिविडेंड देखने को मिल जाता है। और अभी तक tata power ने 24 डिविडेंड्स दिया है इन्वेस्टर्स को। And in the past 12 months की बात करते हैं, equity dividend, the equity dividend amounts to rupees two per share जो इसने दिया है। तो साल का आपको दो ढाई रुपए के आसपास डिविडेंड देखने को मिल जाता है और share में भी एक तेजी बनता है। तो हमें लगता है कि दोस्तों ये share में अगर थोड़ा सा, जैसे कि अभी 358 के आसपास चल रहा है, अगर ये share 340 45 तक जाता है तो वहां से खरीदेंगे तो एक जबरदस्त रिटर्न आगे चल के देखने को मिल सकता है। आपको क्या लगता है जरूर आप हमें कमेंट करके बताइए। Disclaimer देना चाहेंगे दोस्तों, हम लोग ऐसा बिल्कुल भी नहीं कह रहे हैं कि कोई भी share आपको खरीदना चाहिए या बेचना चाहिए। रिक्वेस्ट करते हैं जब भी आप कोई share खरीदते हैं या बेचते हैं खुद से एक बार जरूर रिसर्च कर लीजिए। उम्मीद है जो भी इन्फॉर्मेशन दिया है अच्छा लगा रहेगा। अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए। अगर आपने अभी तक हमारे YouTube channel Finyoedge को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लीजिए।